है नमस्कार साथियो मैं गीता श्री फिर हाजिर हूं कविता मेरे खरीब में अपनी प्रीय कवित्री पत्रकार एक्टिविस्ट निविता की कविताय लेकर निविता जी के जो कहाने के दो कविता संग्रा वानी प्रकाशन से आच चुके हैं, और वे भूट सक्रिया हैं, साहित में दिनों कहानी भी लिख रही हैं, तो मैं उनकी एक कविता जो मुझे भी पसंद आई अभी के महाउल में, और चुकि इस कविता कचैन मने इसलिए किया, मुझे इंदिर's से बाहर आके लिखता है और उसमें वो ना इस्तिरी होता है नपुरुष होता है एक मनुष्य होता है तो उस मनुष्य की जलका इसमें देख सकते हैं कविता का शर्सक है मैं अब भूलने लगा हूं कवी निवे दिता मत देखो मुझे ही कारत से मिरी यादे मेरा तो शरीर भी छोड़ रहा है मैं भूल जाता हूँ हर बार अपने कह शब्द को मैं भूल जाता हूँ हर बार अपने कह शब्द को और मिरे जेहन में देर तक नहीं ठारता कुछ भी मैं देखता हूँ तुम्हारे चेहरे की खीस और छेपता हूँ जो डालता हूँ शब्द बह जाते हैं मैं यादो की पतवार बना उसे अपनी नाओ में बिठाना चाहता हूँ शब्द के नाओ उम्र की बाढ़ में बह जाते हैं बस मुझे तुम्हारा चेहरा याद है तुम्हारी हसी, तुम्हारे बच्पन के सवाल, जिसे तुम बार-बार दूराते थे, और मैं कभी नहीं थकता था तुम्हारे सवालों से, तुमने अभी-भी कुछ कहा, मुझे बार-बार समझाया, मैं फिर भूल गया हूँ, परिशान हूँ, मैं अब शब्दों से डरने ल करना हूं उसकी चलाकियों से उसके घमंड से जो मुझे कह रहे हैं मैं नहीं तो तुम कुछ भी नहीं मेरे बच्चे ठैरू जरा मेरे भिच्चे ठेहरो जरा मेरा हाद थाम लो मुझे भरोसा दो, शब्दों के बिना भी कुछ है, जो हम सब के भीतर बहता है, जैसे चूपचा बहती है नदी, जैसे आस्मान में दधनुश के रंग, जैसे शाखों पर बिना कुछ कहे खिलते हैं फूल, तुम मेरे मन को समझ लेना, उम्र की इस नदी में मैं डूब रहा हूँ, तुम हा भरोसी और प्यार से भरा, मुझे सिर्फ तुम्हारा स्परश्याद है, भरोसी और प्यार से भरा, मैं अब नहीं डर रहा हूँ शब्दों से, शब्द हैरान है, मैं अब नहीं डर रहा हूँ शब्दों से, शब्द हैरान है, शब्दों के शोर में बिना कुछ कहे कौन लिया है मैं हस्ता हूँ मेरे हाथों को तुम्हारे गर्म और खुबसूरत हाथों ने जो थाम लिया है धन्यवाद